Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार में जो शिक्षकों की बहाली होने वाली है उससे संबंधित है। हम आपको बता दें कि जो डेट था छब्बीस आठ दो हज़ार उन्नीस फॉर्म का डेट अप्लाई होने का वो एक्सटेंड हो चुका है, उसी से संबंधित न्यूज़ है। साथ में जो शिथिल कर दिया गया है कि भूगोल और इतिहास में पास आउट होना अनिवार्य था, उसे शिथिल कर दिया गया, उससे भी संबंधित इसमें अपडेट है। इसके साथ ही एक और पीडीएफ आया है जिसके बारे में इस वीडियो में तो हम चर्चा नहीं करेंगे। वन टू फाइव के बारे में जो एन सी टी का रूल है उसके बारे में भी है, लेकिन वो किसी अन्य वीडियो में चर्चा करेंगे अगर आप कहेंगे तो। यानी जो बी एड पास है वन टू फाइव में वो अप्लाई कर रहे हैं उसके बारे में सोचना है, वो नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे। फिलहाल बात करते हैं इस पीडीएफ के बारे में जो हो सकता है कल के पेपर में, न्यूज़पेपर में आएगा। ये आपका अधिसूचना है बिहार सरकार शिक्षा विभाग द्वारा। चलिए शुरू से पढ़ लेते हैं, आराम आराम से पढ़ेंगे, कुछ कुछ बातों को देखते हुए चलेंगे। थोड़ा सा इसको हम जूम कर देते हैं कि अच्छे से। चलिए, विभागीय अधिसूचना संख्या आठ छः चार दिनांक पाँच सात दो हज़ार उन्नीस के द्वारा राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में वर्ष 2019-20 में शिक्षकों के नियोजन के संबंध में मार्ग निर्देश निर्गत किए गए थे। इस संबंध में कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा कुछ अभ्यावेदन प्राप्त हुए थे, यानी कुछ लेटर मिले थे उन लोगों को। प्राप्त अभ्यावेदनों की समीक्षा विभाग द्वारा गठित समिति के द्वारा की गई। समिति के प्राप्त अनुशंसा के आलोक में उक्त अधिसूचना को निम्नवत संशोधन किया जाता है। अब क्या क्या संशोधन होता है हुआ है वो हम देख लेते हैं। उक्त अधिसूचना की कंडिका संख्या दो निम्नवत होगी। नियोजन हेतु अर्हता तथा शिक्षक पदों की गणना एवं विवरण। गणना विवरण किस प्रकार होगा ये तो पहले से ही न्यूज है किस तरह होगा। नियोजन हेतु शिक्षक पदों की गणना प्राथमिक कक्षाओं एक से पाँच के लिए अलग तथा उच्च प्राथमिक कक्षाओं यानी छः से आठ के लिए अलग की जाएगी, यानी दोनों का काउंटिंग अलग अलग करेंगे, कौन सी नहीं बात। नियोजन की अर्हता संगत नियमावली 2012 एवं विभागीय अधिसूचना संख्या दस संतानवे दिनांक बाईस आठ दो हज़ार उन्नीस यानी आज के अनुरूप होगी, यानी एक और लेटर जो आज का है उसके अनुसार होगा। उक्त नियमावली के तहत प्रशिक्षित एवं टीटी अर्हताधारित अभ्यर्थी ही नियोजन के लिए आवेदन कर सकेंगे। इस संबंध में स्पष्ट करना है कि विभागीय आदेश ज्ञापांक आठ तीन सात दिनांक दो सात दो हज़ार उन्नीस के आलोक में बिहार प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा बीटेट 2012 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के उत्तीर्णता प्रमाण पत्र के वैधता की अवधि अगले दो वर्ष के लिए विस्तारित किया गया है। ये पहले से फिर से बता दिए। जैसे कुछ लोगों का कहना ये था कि सर दो साल का जो रद्द किया था, मतलब इससे पहले जो न्यूज़ चल रहा था कि सर दो साल का, उसमें तो चर्चा था, पिछले वीडियोस में हमने भी दिखाया था कि दो साल वैधताएँ नहीं बढ़ा सकते। मैं बता दूं कि सात साल से ज़्यादा वो वैधता नहीं बढ़ाने के लिए बोला जा रहा था उस वीडियो में। तो वो था कि उसमें पूछा गया था सवाल यही कि अगर टीईटी को हमेशा के लिए वैलिड कर दिया जाए तो अच्छा रहेगा, इस तरह के सवाल था। मतलब हमेशा के लिए टीईटी को वैलिड करने की बात कही गई थी, उस पर वो जवाब उनका आया था कि टीईटी को अगर वैलिड हमेशा के लिए किया जाएगा तो वो सही नहीं होगा, क्योंकि उनका सिलेबस चेंज होते रहता है। इसी पे उन्होंने जवाब दिया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें यानी इसमें फिर से वही बात कही गई है कि 2012 को वैधता अवधि अगले दो साल वर्ष के लिए विस्तारित किया गया है। जो कुछ लोग ये बोल रहे थे कि नहीं विस्तारित नहीं किया गया है, वो फिर से यहाँ पे देख सकते हैं। प्राथमिक कक्षाओं के लिए निम्नांकित तीन विषयों के शिक्षक पद नियोजन हेतु शैक्षणिक योग्यता निम्नोक्त होगी। सामान्य विषय के शिक्षक, उर्दू भाषा के शिक्षक, बंगला भाषा के शिक्षक। उपयुक्त कंडिका क ख ग के शिक्षकों के नियोजन हेतु शैक्षणिक अर्हता बिहार पंचायत या नगर नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा नियमावली दो हज़ार बारह यथा संशोधित एवं विभागीय अधिसूचना संख्या दस संतानवे दिनांक बाईस आठ दो हज़ार उन्नीस के अनुरूप होगी। इसके बाद इसमें देखा जाए तो उच्च प्राथमिक में यानी आपका सिक्स टू एट में क स्नातक गणित एवं विज्ञान शिक्षक के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए, तो गणित, भौतिकी, रसायन में स्नातक। दूसरा है अथवा इसके अलावा रसायन, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान में स्नातक। इसके अलावा है बीसीए योग्यताधारी होंगे वो भर सकते हैं, अथवा जो इंजीनियरिंग जो है 2014 के तहत इंजीनियरिंग में स्नातक जिनमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो को बीएड में नामांकन हेतु पात्रता निर्धारित की गई है। तदनुसार वैसे अभ्यर्थी जो इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो तथा बीएड एवं टीटी उत्तीर्ण हो को स्नातक गणित एवं विज्ञान विषय में मध्य विद्यालय के शिक्षक पद पर नियोजन की पात्रता होगी। इसके अलावा जो बीएससी है बायोटेक्नोलॉजी एवं बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स जो परेशान थे उन लोगों का भी सॉल्यूशन हो गया है। योग्यताधारी को विज्ञान एवं गणित विषय के मध्य विद्यालयों के शिक्षक के पद पर नियोजन हेतु उनके शैक्षणिक योग्यता की मान्यता देने के संबंध में एनसीटीई से प्राप्त दिशा निर्देश के अनुसार यदि आवेदक का बीएड में नामांकन बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स एवं बीएससी बायोटेक्नोलॉजी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर हुआ हो और गणित हुआ हो और गणित अथवा विज्ञान, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान में से कोई एक मेथड पेपर के रूप में पढ़ा गया हो तो उक्त शैक्षणिक योग्यता के आधार पर मध्य विद्यालय में गणित विज्ञान या विज्ञान शिक्षक के पद पर नियोजन हेतु मान्यता दी जाती है। चलिए ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। दूसरा है ख, स्नातक सामाजिक विज्ञान के शिक्षक शैक्षणिक योग्यता जो इनका क्या होना चाहिए, तो इतिहास, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र में स्नातक स्तर में किसी दो विषय में उत्तीर्ण, किसी भी दो विषय में, पहले तक इतिहास या भूगोल कोई भी एक सब्जेक्ट होना चाहिए था, लेकिन इसमें डायरेक्ट लिखा गया है किसी दो विषय में कोई भी दो विषय होगा अथवा बीकॉम होगा वो भर सकते हैं। इसके अलावा ग है इनका स्नातक भाषा के शिक्षक सेम है ये, शैक्षणिक योग्यता हिंदी के लिए स्नातक स्तर पर पठित हिंदी विषय अर्थात सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा के रूप में रखा गया हो तथा अंग्रेजी के लिए स्नातक स्तर पर पठित अंग्रेजी विषय अर्थात सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा के रूप में रखा गया हो। घ है संस्कृत भाषा के शिक्षक संस्कृत में स्नातक या शास्त्री की डिग्री। उर्दू अंग है उर्दू शिक्षक शैक्षणिक योग्यता आलिम की डिग्री अथवा उर्दू भाषा में स्नातक। अब यहाँ आगे बढ़ते हैं, दो नंबर में इन्होंने लिखा है इसके अतिरिक्त जिला शिक्षा पदाधिकारियों के साथ नियोजन प्रक्रिया की समीक्षा में यह पाया गया कि अपरिहार्य कारणों से नियोजन की विभिन्न गतिविधियों में जिला स्तर पर विलंब के कारण समय सीमा का अनुपालन कुछ जिलों द्वारा नहीं किया जा सका है। अतः सुचारू रूप से नियोजन की प्रक्रिया को पूर्ण कराने हेतु अधिसूचना संख्या आठ छः चार दिनांक पाँच सात दो हज़ार उन्नीस की कंडिका एक में अंकित नियोजन हेतु समय तालिका में निम्न संशोधन किया जाता है। क्या संशोधन ये करेंगे, देखिए डेट कितना बड़ा एक्सटेंड करते हैं ये, इनको ज़रूरत था एक्सटेंड करना क्या, क्योंकि बहुत बड़ा एक लग रहा था कि रिक्ति देने वाले हैं, कुछ रिक्तियां हैं वही नहीं दिया जा रहा, वही उन लोगों से नहीं लिया जा रहा, पता नहीं क्या कुछ करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे डेट कहाँ से बढ़ना चालू हुआ है, तो जिला रोस्टर का अनुमोदन एवं नियोजन इकाइयों का प्रेषण ये है आपका नौ नौ दो हज़ार उन्नीस तक। सभी नियोजन इकाइयों द्वारा नियोजन हेतु सूचना का प्रकाशन तेरह नौ दो हज़ार उन्नीस तक। आवेदन पत्र प्राप्ति की तिथि देखिए अब अठारह नौ दो हज़ार उन्नीस से, इधर नहीं है बाबू, अब अठारह नौ दो हज़ार उन्नीस से है। कब तक होगा, तो सत्रह दस दो हज़ार उन्नीस तक होगा। कब तक होगा बाबू, सत्रह दस दो हज़ार उन्नीस तक होगा। अब कुछ एक बार और हो जाएगा तो दिसंबर 2019 वाले हैं सीटेट जो पास होने वाले हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कुछ दिन और रुक जाएंगे ये लोग, तो लग तो यही रहा जिस तरीके से ये लोग कार्य कर रहे हैं उस पर कहना कुछ और ही है। चलिए निगेटिव नहीं बोलना चाहिए, लेकिन क्या किया जा सकता है। अब देखिए अब जनवरी तक अब इनकी मतलब वो पत्र बटेगा, नियोजन पत्र, मेरे ख्याल से यही होना चाहिए इनका।
मेगा सूची की तैयारी अठारह दस दो हज़ार उन्नीस से चार ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक। मेगा सूची का नियोजन समिति का द्वारा अनुमोदन दस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक। मेगा सूची का प्रकाशन चौदह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक। मेगा सूची पर आपत्ति पंद्रह ग्यारह दो हज़ार उन्नीस से उनतीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक। आपत्तियों का निराकरण चार बारह दो हज़ार उन्नीस तक। मेगा सूची का अंतिम प्रकाशन सात बारह दो हज़ार उन्नीस। जिला द्वारा पंचायत एवं प्रखंड मेगा सूची का अनुमोदन इकतीस बारह दो हज़ार उन्नीस तक। नियोजन इकाई द्वारा मेगा सूची का सार्वजनिकरण चार एक दो हज़ार बीस तक। आवेदन के साथ संलग्न स्व अभिप्रमाणित प्रमाण पत्रों का मूल प्रमाण पत्र से मिलान एवं चयन सूची का निर्माण छः एक दो हज़ार बीस से तेरह एक दो हज़ार बीस तक। नियोजन इकाई द्वारा नियोजन पत्र निर्गत करना सोलह एक दो हज़ार बीस से बीस एक दो हज़ार बीस तक। अब देखिए 2020 में चलना होगा, अब आपको 19 में बहुत कुछ पत्र वगैरह मिल गए, आपको 2020 तक चलना होगा। 2020 में अब आपको नियोजन पत्र मिलेगा और नियोजन पत्र आपको 2020 में मिलेगा, 19 में कभी वेट मत कीजिएगा, कुछ दिन और रुक जाएंगे नीतीश जी, तो इलेक्शन सामने है तो नज़दीक ले जाकर करते हैं तो अच्छा होता है। मतलब ये कोई चीज, मतलब कुछ कहना भी आपत्तिजनक है। हम लोग लाइव हैं, देखिए ये वीडियो लाइव है, जो भी बोला जा रहा है सामने बोला जा रहा है, और ये इन लोगों को भेजा गया, सारे लोगों को प्रेषित किया गया है, ये वेबसाइट पे भी आ गया है। और यही विशेष है, विशेष यही है कि आपका जो भी प्रॉब्लम था लगभग सॉल्व हो गया है और डेट ये एक्सटेंड हो गया है, यानी अब डेट अब आपका जो इंतज़ार की जो घड़ी है वो बढ़ गई है और आपका टाइम टेबल बढ़ गया है। अब धड़कनें जो बहुत तेज़ थी कि दो दिन में अप्लाई करना है, दो दिन में अप्लाई करना है, दो दिन में, वो थोड़ा सा शांत हो गया होगा और उदास हो गए होंगे, क्योंकि अब नियोजन अब आपको कब मिलेगा नियोजन पत्र, यानी स्कूल में आप कब जाएंगे तो समझ लीजिए अगले साल जाएंगे, इस साल उम्मीद मत रखिएगा। आवेदन पत्र की तिथि याद रखिएगा अठारह नौ दो हज़ार उन्नीस से सत्रह दस दो हज़ार उन्नीस तक। चलिए कोई बात नहीं, जो होता है सब अच्छे के लिए होता है, इंतज़ार की घड़ी अच्छी लगती है। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जो वन टू फाइव के लिए जो बनाया गया पीडीएफ है उस पर वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए, कोशिश करते हैं उस पर भी लेके आए। हमने बताया था कि कुछ देर हो सकता है, लेकिन इतना देर हो सकता है हमें पता भी नहीं था। चलिए कोई बात नहीं, फिलहाल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक उम्मीद रखिए कि आप निश्चित ही शिक्षक बनेंगे। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक बने रहें आप Hindi Club पे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।